हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे सिक्स मंथ के बच्चे के लिए टोपी। और देखिए फ्रेंड्स, इसका लुक भी बहुत ही सुंदर है और बच्चे को पहनाने के बाद में भी बहुत ही सुंदर लुक आता है इसका। आप भी एक बार ट्राई करके देखना। तो देखिए अब बच्चे के हम जैसे नाप कैसे लेते हैं वो बताऊँगी मैं आपको। ये जैसे एक कान से आप इंची टेप रखोगे एक साइड में कान से और फिर सर के ऊपर से लेके आप दूसरे कान तक लेके जाना है आपको। अब जितना आपका बच्चे का नाप आ रहा है, जैसे बारह इंच आ रहा है या तेरह इंच आ रहा है, उतना ही आपको कपड़ा लेना है। जैसे बारह इंच आया तो आपको बारह इंच ही कपड़े की लंबाई लेनी है और तेरह इंच आया तो तेरह इंच ही कपड़े की लंबाई लेनी है और तेरह इंच ही चौड़ाई लेनी है। तो देखिए इसमें मेरे बच्चे का एक कान से दूसरे कान तक बच्चे का नाप आया था बारह इंच। तो ये देखिए मैंने दो पीस लिए हैं, ये अस्तर का है और ये ऊपर मैन फैब्रिक है। तो इसकी मेरा बारह इंच आया था तो लंबाई भी मैंने बारह इंच ही रखी है और चौड़ाई भी मैंने बारह इंच ही रखी है। तो आपका जितना बच्चे का आए वो लेना है। जैसे बच्चे का किसी किसी का बच्चे का सर छोटा भी होता है, बड़ा भी होता है, लेकिन जैसे नॉर्मल आप ये जो मैं कैप बना रही हूँ बारह इंच का, ये सिक्स मंथ के बच्चे को आ जाएगी। तो ऐसे कपड़े को फोल्ड कर लेना है, किसी भी साइज़ का हो ऐसे ही कपड़े को फोल्ड करना है। और जो ये बंद कोना है यहाँ से आपको रख के ये कोना नाप के देखना है यहाँ तक आपका कितना आ रहा है। इसमें देखिए मेरा सिक्स इंच आ रहा है, तो सिक्स इंच ऐसे हम निशान लगाते जाएँगे, इंची टेप को घुमाते जाएँगे और सिक्स इंच पे ऐसे निशान लगाते जाएँगे। आपका जैसे तेरह इंच आया तो आपको साढ़े छः आएगा आपका। तो ये देखिए जैसे मेरे बारह इंच आया था तो ऐसे कपड़े को फोल्ड करने पे ऐसे ये मेरा आया छः इंच, तो ऐसे हम डार्क कर लेंगे इसको निशान को, और जो डार्क किया है उस पर हम cutting कर देंगे। जब हम इसकी cutting कर देते हैं तो फिर ये हमारा एकदम गोल कपड़ा कट जाएगा। अब इस तरीके से करने से अब ये हमारा एकदम गोल कटेगा पूरा, देखना। ये दो पीस हमारे कट गए हैं, इसी में अस्तर का है, इसी में हमारा जो मेन फैब्रिक है वो है। इस पे पूरे पे अंदर दोनों कपड़े की उल्टी साइड है और ये ऊपर कपड़े की सीधी साइड है। और इस पे हम चारों साइड में सिलाई लगा देंगे पूरे में, ऐसे पूरी गोलाई पे सिलाई लगा देना ताकि हम प्लेट्स डालेंगे तो ये हमारा कपड़ा इधर उधर हिलेगा नहीं। अब हम इसमें डालेंगे प्लेट्स, तो आप प्लेट्स कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हो। तो ये देखिए मैं यहाँ से इसकी प्लेट्स डाल रही हूँ। ऐसे नॉर्मल प्लेट्स डालनी है, मीडियम साइज की, छोटी भी नहीं बड़ी भी नहीं। तो ऐसे प्लेट्स डालनी है। अब ये प्लेट्स कितनी डालनी है वो देखिए, इसमें मैं डालूंगी बारह इंच तक, क्योंकि हमने कपड़ा जो लंबाई और चौड़ाई बारह इंच रखी थी, हमारे बच्चे का नाप भी बारह इंच आया था, तो बारह इंच तक ही ये मैं प्लेट्स डालूंगी। अगर आपने जैसे तेरह इंच कपड़ा लंबा लिया है, तेरह इंच ही उसकी चौड़ाई ली है तो आपको प्लेट तेरह इंच तक डालनी है। जितना आपका आया हो उतना डालना है। जैसे दस इंच आया तो दस इंच तक ही आपको प्लेट्स डालनी है। अब इसको नाप के देखना है आपको कि हमारी प्लेट्स पूरी आई या नहीं। जैसे मैंने बारह इंच लिया था तो मेरी प्लेट्स बारह इंच पे आनी चाहिए। तो ये देखिए मैंने बारह इंच तक अपनी प्लेट्स डाल ली हैं, यहाँ तक बारह इंच हो गया मेरा प्लेट्स, यहाँ बारह इंच तक डालनी, डाल ली मैंने। अब इसको हम ऐसे इसको तो रख देंगे। अब लेंगे हम दूसरा कपड़ा, तो ये मुँह पे आएगी हमारी पट्टी, तो इसकी चौड़ाई मैंने साढ़े तीन इंच रखी है और इसकी जो लंबाई है वो मैंने तेरह इंच रखी है कि हमने बारह इंच तक तो हमने प्लेट्स डाली थी, एक इंच हमें एक्स्ट्रा लेना है कि आधा इंच हमारा प्लेट्स के इस साइड में रहेगा और आधा इंच हमारा सिलाई मार्जिन में इस साइड में, तो दोनों साइड में हमारा आधा आधा इंच आ जाएगा सिलाई मार्जिन का। तो देखिए मैंने आधा इंच इधर हमें कपड़े को निकालना है, जो पट्टी है उसको आधा इंच निकाल के जो फिर हम अपने इस पे अटैच कर देंगे। ये कैप के ऊपर सीधी साइड है, टोपी की सीधी साइड है और पट्टी की भी सीधी साइड रखी है ऊपर, ऐसे अटैच करना है। एकदम इजी है फ्रेंड्स, बहुत ही इजी है ये टोपी बनानी। ये देखिए ऐसे आपको सील लेना है और अब जो आधा इंच हमारा एक्स्ट्रा था वो इस साइड में निकल जाएगा प्लेट से आगे ये पट्टी का। अब पट्टी को ऐसे पलट लेना है, सीधी साइड की ओर पलट लेंगे हम और फिर एक फोल्ड करके इस पे दूसरा फोल्ड कर देंगे हम इस ऐसे इस तरीके से। फिर इस पे हम कर देंगे सिलाई, ऐसे सिलाई करनी है, एक फोल्ड करके छोटा, फिर आप दूसरा फोल्ड करके ऐसे सीलना है। ये देखिए इस तरीके से। अब ऐसे एकदम बराबर करना है दोनों पट्टी को। देखिए जो ये मैंने फोल्ड कर रखा है टोपी को, अब एकदम बराबर रख के पट्टी को ऐसे निशान लगा लेना है। गोलाई में लगाना है थोड़ा सा, एकदम तिरछा नहीं लगाना है, गोलाई में लगाना है और फिर इसको कट कर देना है। ये हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है वो कट हो गया है। अब ये यहाँ पे हमें सीलना है पहले, नहीं तो फिर ये हमारा इधर उधर ये कपड़ा हिलता है और सिलने के बाद ये हमारा कपड़ा इधर उधर हिलेगा नहीं। अब इसकी मैंने सिलाई कर ली है। अब इस पे हम देखिए ऐसे ये हमारा ये लुक आया है इसका इस तरीके से, आगे से भी एकदम गोल है। अब इस पे मैं लेस अटैच कर रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से ऐसे लेस लगा के लेस अटैच करनी है। आप चाहो तो लेस लगा सकते हो, नहीं, नहीं भी लगाना चाहो तो छोड़ भी सकते हो, या आप इस पे फ्रील भी लगा सकते हो। ये लेस लगाने से और भी सुंदर लुक आता है। ये देखिए मैंने लेस अटैच कर ली है और अब देखिए इसका लुक इस तरीके से आया है। अब हम लेंगे दूसरी पट्टी, यहाँ नीचे अपनी बांधने के लिए जो डोरी होती है वो पट्टी लेंगे। ये आपको डेढ़ इंच चौड़ी रखनी है ये पट्टी और लंबी रखनी है, लंबी रखी है मैंने।
तो इधर आपको जितना आपको बांधने के लिए चाहिए डोरी उतना कपड़ा छोड़ देना है। आपको कितना चाहिए बांधने के लिए, मेरे को इतना चाहिए बांधने के लिए, तो ये आगे कपड़ा छोड़ दिया है। उसके बाद टोपी रख के, टोपी के ऊपर सीधी साइड है और पट्टी की भी सीधी साइड रखी है ऊपर की साइड, और ऐसे अटैच कर लेना है, सिलाई कर लेना है, एक सीधी सिलाई करनी है। अब ऐसे हम इस पट्टी को पलट लेंगे ऊपर की साइड में और एक फोल्ड ऐसे करेंगे और ये दूसरी साइड का भी हम फोल्ड कर लेंगे छोटा, ये भी, और अब एक और फोल्ड कर देंगे इसके ऊपर, तो ये हमारी बांधने के लिए डोरी बन जाएगी। ऐसे इसको सीधी सिलाई कर लेना है। फिर ये हमारी जो बच्चे के गर्दन के पास जब हम बांधते हैं वो डोरी बन जाएगी हमारी ऐसे। ये फ्रेंड्स ये कैप बनाना बहुत ही इजी है, आप आसानी से घर पे बना सकते हो। जैसे हम कॉटन की जो कैप होती है वो बच्चे को उड़ाते हैं तो ये ओढ़ने में भी सही रहता है, जैसे ऊनी कैप उड़ाते हैं तो वो बच्चे के लिए, सर के लिए भी सही नहीं रहता है। अब देखिए इसका लुक कुछ इस तरीके से आएगा, बहुत ही सुंदर लुक आएगा, बच्चे के पहनाने के बाद तो और भी सुंदर लगता है। अब इसमें आप चाहो तो लटकन लगा सकते हो, नहीं चाहो तो आप छोड़ भी सकते हो, ऐसे नॉर्मल सीधा भी रख सकते हो, वो भी अच्छा लगता है। लेकिन मैं इसमें लटकन लगा रही हूँ, तो लटकन मैंने वही कपड़ा लिया है जो हमारा इसमें कैप के काटते टाइम बचा था, कटिंग की थी हमने कैप की, वही कपड़ा है। तो ये देखिए मैंने डबल रखा है कपड़े को, डबल कपड़ा है, और ऐसे कोने पे रख लेना है और रख के फिर इधर कोने से हम सिलाई कर देंगे। ये देखिए ऐसे इस तरीके से इसको सिलना है और ये हमारी फिर लटकन बन जाएगी एक छोटी सी। ये देखिए ऐसे इसको पलटना है, फिर लटकन को लगाने के बाद में ऐसे, और अब इसको हम कट कर देंगे, जितना आपको रखना है उतना रख सकते हो, बाकी फिर आगे से गोलाई से कट कर देना। मैं इसमें पहले से लगाया हुआ है दूसरे में, तो उसी के नाप का कट कर रही हूँ इसको, ताकि ये दोनों हमारा बराबर रहे। तो बस आगे से इसको हल्का सा गोलाई की शेप दे के कट कर लेना, बहुत ही सुंदर लुक आएगा फ्रेंड्स इसका कैप का। अब देखिए ये हमारा ये लटकन भी बन गया है। अब देखिए इसका फाइनल लुक, ये हमारा एकदम रेडी हो गई है कैप बन के, पूरी बन चुकी है। अब ये देखिए इसका लुक आगे से भी और ये देखिए पीछे से, ये इधर से, और ये देखिए पीछे की साइड से इस तरीके से। और ये बच्चे को पहनाने के बाद बहुत ही सुंदर इसका लुक आता है फ्रेंड्स। आप भी एक बार ट्राई करके देखना। थैंक यू फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई कैप के साथ। बाय।